हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। आज मेरे साथ मेरी बेटी है एंजल शर्मा।
हाय।
और जब ये बहुत छोटी थी ना, आज से चार पाँच साल पहले, तब भी मैंने इसके साथ एक वीडियो बनाया था। तब ये बहुत ही छोटी थी और वो वीडियो आप लोगों ने बहुत पसंद किया था। वो false 498 पर वीडियो था। दोस्तों, अभी मैं कमेंट्स पढ़ता रहता हूँ तो कई बार कमेंट्स ऐसे आते हैं कि सर आपकी भी तो एक बेटी है, आप ऐसे वीडियो बनाते हो। अब समझ लो मेरी बेटी सामने बैठी है आपके। अभी फ्यूचर में उसका जो प्लान है वो यही है कि उसको एडवोकेट बनना है। बनती है नहीं बनती वो बात की बात है, बट फिलहाल उसका जो मोटिव है वो यही है कि मुझे एडवोकेट बनना है। और एडवोकेट बनने के बाद जो भी ये चल रहा है फॉल्स चक्कर, इस चक्कर को ब्रेक करने के लिए फाइट करनी है। कहने का मतलब अभी कोई कमेंट्स में लिख रहा है कि आपकी बेटी है, आपको डरना चाहिए। डरना उसे चाहिए जो गलत करता है। हम जो आपको बता रहे हैं वो सिर्फ ये बता रहे हैं कि आपको रॉन्ग के अगेंस्ट फाइट कैसे करनी है, और रॉन्ग कोई भी हो सकता है। और जो आज के समय पे पाया जा रहा है, हर एफआईआर फोटोकॉपी क्यों होती है, हर डीवी का केस फोटोकॉपी क्यों होता है, हर 125 सीआरपीसी फोटोकॉपी क्यों होता है, हर एक मामले में यह क्यों होता है कि खाना नहीं दिया जा रहा, पीना नहीं दिया जा रहा और पहने हुए कपड़ों में बाहर निकाल दिया, सेम लाइन क्यों आती है? It means कुछ तो चल रहा है ना गड़बड़, और कुछ नहीं बहुत कुछ चल रहा है गड़बड़। इतने बड़े लेवल पे गड़बड़ चल रहा है कि जिन महिलाओं की सुरक्षा के लिए कानून बनाए गए थे उन्हीं महिलाओं ने इसको दुरुपयोग करने के लिए अपने हाथ का औजार बना लिया है। बहुत ही रेयर वुमेन होंगी जिनके साथ एक्चुअल में गलत हुआ, वो बेचारी अपनी तरफ से ऑप्शंस को चूज करने में भी डरती है। उनको बोला जाता है डीवी का केस कर लो, उनको डर लगता है। लेकिन वो महिलाएं जो खुद सक्षम है, जो 10 दिन रह करके 50 लाख रुपए निकालना चाहती हैं, और दोस्तों है नहीं क्या ऐसा, कितने मामले मैंने ऐसे देखे जहां 10 दिन की शादी है और लड़का घबरा करके 40-50 लाख रुपए दे देता है। दो बंदे ऐसे पकड़ लिए अगर पूरी लाइफ में तो पूरी जिंदगी सेट हो जाएगी। इन महिलाओं की वजह से जो एक्चुअल में परेशान महिलाएं हैं दूर दराज के इलाकों में और इवन शहरों में भी बहुत सी महिलाएं ऐसी भी हैं जो एक्चुअल में प्रताड़ित हैं, उन पर कोई विश्वास करके रेडी नहीं है। मेरे पास भी हैं दो चार केस ऐसे, जब हम बोलते हैं किसी को तो कहते हैं अरे आजकल तो लड़कियों का काम ही है, यही सब लिखते हैं। तो आप केवल जो पुरुष हैं उनके साथ ही गलत नहीं कर रहे हो, आप महिलाओं के साथ भी गलत कर रहे हो। तो ये अब हम तो जस्टिफाई नहीं कर सकते कौन सही है कौन गलत है, लेकिन एटलीस्ट अपने आप अपने मन में तो पता ही होता है ना कि कौन गलत है कौन सही है, उतना तो एनालाइज आप लोग कर ही सकते हो। अगर आपको पता है कि आप गलत हो, प्रॉब्लम यही तो है कि आज के समय को ये मानने को रेडी नहीं कि मैं गलत हूं। हर एक आदमी दूसरे पर उंगली उठाता है। और हम लोग का क्या है, हम लोग का कोई ये तो है नहीं कि मैन से कोई ज्यादा लगाव है वुमेन से लगाव नहीं है, या किसी का हम फेवर कर रहे हैं या किसी का फेवर नहीं कर रहे हैं। हमें तो वो बात कहनी है जो प्रैक्टिकली हम देख रहे हैं, जो चीज हमारे पास आ रही है। मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल 100 केस आए और 100 केस में से 90 केस लॉ के मिसयूज के हैं और केवल 10 केस जेन्युइन है, तो मैं क्या बोलूंगा?
मैं यही कहूंगा ना कि भाई आज के समय पे मिसयूज बहुत ज्यादा हो रहा है, 90% केसेस ऐसे आ रहे हैं, तो रियलिटी जो है वही बताई जा रही है। अब जिसके साथ ये गलत हो रहा है उसके मन में होता है सर मैं अपना बचाव कैसे करूं। मेरे को जितने भी कॉल आते हैं उन सब में लड़का और लड़के का परिवार पूरा का पूरा बहुत डरा हुआ होता है कि हमें इस, इस प्रकार से लड़के लड़की पक्ष के द्वारा धमकाया जा रहा है। और ये सिर्फ उनका ऐसा नहीं है कहने पे हम विश्वास कर लेते हैं, वो लोग हमको एविडेंस भेजते हैं भाई, वो लोग हमको फोन रिकॉर्डिंग भेजते हैं, वो लोग हमको वीडियो रिकॉर्डिंग भेजते हैं। वो तो प्राइवेसी की वजह से हम यहाँ चलाते नहीं। अगर जिस दिन मैंने चैनल पे चला दी ना, हंगामा मच जाएगा। ऐसे ऐसे वीडियोज मेरे पास पड़े हैं लोगों के, जहां पत्नी चाकू से अपनी सास पे प्रहार कर रही है, डंडे से प्रहार कर रही है, बर्तन उठा के फेंक रही है, और एडल्ट्री के रिलेशंस के वीडियो होते हैं। ऐसे ऐसे वीडियो हमारे पास आते हैं। अब इन वीडियोस को चूंकि किसी की प्राइवेसी है हम लोग उसको नहीं करते, लेकिन ऐसा नहीं है कि पति ने कुछ कह दिया और वो आदमी है बस हमने उस पर विश्वास कर लिया। एक तो बात करके दूसरे से पता चलता है सामने वाला कितना जेन्युइन है, लेकिन मेन पता चलता है जब वो एविडेंस हमको प्रोवाइड करता है कि सर देखो इतने एविडेंस है। बोल रही है क्रेटा कार मांगी थी, और जो डेट पे कह रही है क्रेटा कार मांगी थी उस डेट पे इंडिया में क्रेटा कार लॉन्च ही नहीं हुई थी। अब ना बोले इसको कि ये झूठ है। और ऐसे तमाम प्रकार के एलिगेशंस होते हैं जिसका एक एक प्रूफ पति हमको प्रोवाइड कराता है, जिसके बेस पे हम ये वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आते हैं। तो बहुत सीधी सी बात है, मिसयूज तो हो रहा है और हो रहा है तो उस मिसयूज के खिलाफ वीडियो भी आएंगे, जागरूकता देनी भी जरूरी है। और साथ ही ये जागरूकता इसलिए भी जरूरी है ताकि जो सच में पीड़ित महिलाएं हैं उनको भी न्याय मिल सके, उनकी भी सुनवाई हो सके। और अगर कार्रवाई होने लगे गलत महिलाओं पर तो ये जो गलत केस कर रहे हैं ये भी ऑटोमेटिक रुकेंगे। अब बात आती है कि आप कहते हो सर मेरे साथ तो इतना कुछ गलत हुआ है लेकिन पुलिस मेरी सुन नहीं रही है, मेरी एफआईआर दर्ज नहीं कर रही है। अब नहीं करेगी पुलिस, यही हो रहा है पूरे इंडिया में, बहुत मुश्किल है एफआईआर दर्ज करानी, कोई शायद रेयर केस होता है जिसमें कोई एफआईआर दर्ज हो जाए। पर आपको घबराना नहीं है, जो भी ऑप्शंस आपके पास है, जो भी प्रूफ आपके पास है, उनके बेस पे सबसे पहले अपने घर की फीमेल मेंबर्स के द्वारा एक केस फाइल करो। डीवी का राइट तो हर महिला को है ना, और डीवी कैसा भी हो सकता है, फिजिकल भी हो सकता है, इमोशनल भी हो सकता है, मेंटल भी हो सकता है। तो फिर मेंटल टॉर्चर तो हो ही रहा है आपका, आपके ऊपर झूठे मुकदमे भी और तमाम प्रकार के प्रूफ भी आपके पास होते हैं। तो सबसे पहला और आसान तरीका कि अपने परिवार के फीमेल मेंबर्स की तरफ से डीवी केस आप फाइल कर सकते हैं। एंजल बहुत देर हो गई वेट कर रही है। एक्चुअली ये इसका जो पर्पस था मेरे साथ बैठने का आज वो ये था कि आप मेरे चैनल का प्रमोशन कर दो। अब प्रमोशन वैसे मैं क्या करूं क्योंकि यहां तो सब लीगल वाले हैं, बट फिर भी इसकी तसल्ली के लिए मैंने इसे अपने पास बिठाया कि मैं प्रमोशन कर देता हूं। तो थोड़ा सा एक मिनट मेरी बात सुन लो। इसका एक चैनल है Angel Word Light, जिस पर बहुत थोड़े से 50 सब्सक्राइबर करीबन है, और ये मेहनत बहुत करती है लड़की, डेली वीडियो डालती है, उसमें स्टोरीज डाल रही है सब कुछ, और जो कुछ भी करती है, कंटेंट छांटना, स्टोरी बनाना, एडिट करना, उसको पोस्ट करना, उसके एसईओ करना, ये सब बिना किसी हेल्प के अपने आप करती है।
तो मेहनत तो बहुत करती है लेकिन व्यू नहीं आते, वो तो होता ही है। इसीलिए आपको मैं सिर्फ यही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप इसकी हेल्प कर सकते हैं तो इसके चैनल का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, Angel Word Light. इस चैनल पर सब कुछ इसने खुद किया है, तो इसको ब्लेस करो, सब्सक्राइब करो, इसको आगे बढ़ने में सहयोग दो। और ट्रैवलिंग का इसको बहुत शौक है, ट्रैवलिंग चैनल भी इसने बनाया हुआ है Crazy Smart Trips के नाम से, उसमें भी सारे वीडियो यही शूट करती है, सब कुछ यही करती है। मैं थोड़ी बहुत हेल्प उसमें कर देता हूँ इसके, हालांकि कमेंट्री वगैरह में जहां पे मुझे लगता है उतना अच्छा बोल नहीं पा रही है, बट आने वाले फ्यूचर में हंड्रेड परसेंट उस पर भी ये अपने आप ही काम करेगी और अभी बहुत हद तक करने भी लगी है। बहुत अच्छे वीडियोज हैं। आप कभी देहरादून आओगे, उत्तराखंड आओगे तो इसके वीडियोज देखना बहुत अच्छे होते हैं। तो Crazy Smart Trips का लिंक भी मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पे भी लगा दूंगा। आप सब लोगों से गुजारिश है कि जिस तरह से आपने Soch Par Prahaar को प्यार दिया और यहां तक पहुंचाया, उसी प्रकार से इस बिटिया के दो छोटे चैनल जो हैं इनको भी आप सपोर्ट करिए और सब्सक्राइब कीजिए। बाकी तो देखो अभी बहुत छोटी है, जब समय आएगा तो ये भी शायद मेरी तरह लीगल वीडियोस लेकर के आप लोगों के लिए आएगी और फॉल्स के अगेंस्ट लड़ेगी, क्योंकि मैंने बचपन से सिखाया यही है। अभी आप रिक्वेस्ट कर लो एक बार अपने आप, मैंने तो बोल दिया।
सो फ्रेंड्स, आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो चैनल है इस चैनल में मैं मोटिवेशनल स्टोरीज लेके आती हूँ और ये सारी स्टोरीज हिंदी में होती हैं, तो आप सभी लोग इनको देखिएगा, ये बहुत अच्छी हैं। तो दोस्तों मेरे दो चैनल हैं, Crazy Smart Trips और Angel Word Light. सो इस पर प्लीज एक हज़ार तक तो सब्सक्राइबर आप करा ही दीजिएगा।
<laughs> एक हजार तो बेटा नहीं होंगे, लेकिन, लेकिन ठीक है, जो भी आप कर सकते हैं प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। तो हम बात कर रहे थे आप अपनी तरफ से क्या कर सकते हो। तो एक तो मैंने आपको बता दिया डीवी का केस आप फाइल कर सकते हो, उसमें कोई किसी प्रकार की दिक्कत आपको नहीं है। सेकंड, जो आप कहते हो कि पुलिस हमारी कंप्लेंट नहीं लेती, पुलिस आपकी कंप्लेंट ले भी लेगी तो एफआईआर दर्ज नहीं करेगी, यही देखा जाता है। तो ऐसे में जो भी आपके पास है, जिस भी बेस पे आप पुलिस के पास जा रहे हैं कंप्लेंट कराने के लिए, उसी आधार पे आप डायरेक्टली कोर्ट में केस फाइल कीजिए as a complaint, as a criminal complaint case. जब as a criminal complaint case आप कोर्ट में फाइल करेंगे तो इन लोगों को कॉग्निजेंस भी होगा। हो सकता है सारी धाराओं में जो आप बता रहे ना हो, कोर्ट अपने विवेक से तय करेगा कि किन धाराओं में हमें कॉग्निजेंस करना चाहिए। लेकिन अगर आप वहां से भी कॉग्निजेंस करा लेंगे तो इनके ऊपर दबाव मेंटेन हो जाएगा, क्योंकि फिर एक क्रिमिनल केस इनके ऊपर भी चलने लगेगा। और अगर आपके घर में दो फीमेल मेंबर्स हैं तो दोनों फीमेल मेंबर भी अगर एक एक केस करेंगी तो दो केस वो भी हो गए। तो कहीं ना कहीं जो इनका पैकेज होता है आपका पैकेज भी बन सकता है अपने बचाव के लिए। फर्क क्या है? फर्क बहुत बड़ा है। सामने वाले मिसयूज करके पैसा निकालने के लिए पैकेज लगा रहे हैं और आप केवल अपना बचाव करने के लिए अपनी तरफ से अपने लीगल राइट यूज करते हुए पैकेज लगा रहे हो। तो इंटेंशन का बहुत बड़ा फर्क होता है। बट दोस्तों Tit for tat तो होता ही है, जब तक आप वैसा नहीं करोगे तब तक आपको रिलीफ भी नहीं मिलेगा। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे जो डिफेंस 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 खेल रहे हैं पिछले पांच पांच सालों से। क्या होता है? कुछ नहीं होता। पांच छह साल कोर्ट में टाइम पैसा खराब करते हैं, उसके बाद एक मोटा सा अमाउंट लड़की को देते हैं, तब सेटलमेंट होता है। और कल मेरे पास एक मामला आया जहां एक लड़की को लड़के ने साढ़े सात लाख रुपए दे दिए, केस चल रहा था, मीन वाइल सेटलमेंट की बात हुई, साढ़े सात लाख रुपए दे दिए, उसके बाद लड़की ने आना बंद कर दिया। मुझे कहता है सर मैंने हंड्रेड परसेंट अमाउंट दे दी थी।
आप सोचो, हम तो आधी भी देने को मना करते हैं, उन्होंने हंड्रेड परसेंट दे दी, लड़की ने आना बंद कर दिया, आप क्या करोगे? गए साढ़े सात लाख भी। तो कहने का मतलब है कि इसी प्रकार की चीजें होती हैं। अगर आप डिफेंस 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 खेलोगे और अगर आप अपनी तरफ से स्टेप लोगे तो आप इस वैप को, इस जाल को आराम से तोड़ करके इससे बाहर आ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching.
Thank you.